सो, दोस्तों, हमने थायराइड नॉड्यूल्स की बहुत बात कर ली। थायराइड के नीचे एक छोटा सा मटर जितना एक ग्लैंड होता है जिसे कहते हैं पैराथायराइड ग्लैंड, यानी कि थायराइड के पड़ोस में जो ग्लैंड है। ये पैराथायराइड ग्लैंड एक हार्मोन प्रोड्यूस करता है, पैराथॉर्मोन, जो बॉडी में कैल्शियम मेटाबॉलिज्म रेगुलेट करता है। अगर इस ग्लैंड में ट्यूमर हो जाए, पैराथायराइड एडिनोमा, और वो पैराथॉर्मोन बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाए तो वो बहुत सारी प्रॉब्लम कर सकता है। कैल्शियम आपके लिए अच्छा है पर इतना ज़्यादा कैल्शियम बहुत बुरा है। ये प्रॉब्लम्स को हम डॉक्टर लैंग्वेज में कॉमनली एक निमोनिक से जानते हैं, stones, bones, groans and moans. Basically अगर कैल्शियम की मात्रा इतनी बढ़ जाए इस हार्मोन की वजह से तो सबसे पहले किडनी में स्टोन्स बनना शुरू हो जाते हैं। बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है जैसे ज़्यादा प्यास लगना, ज़्यादा पेशाब आना, जिसे पॉलीयूरिया पॉलीडिप्सिया कहते हैं। इसके अलावा बोन्स बहुत वीक हो जाती है, so again high calcium bones को एक्चुअली वीक कर सकता है। पेन तो ठीक है लेकिन धीरे धीरे मल्टीपल बोन्स में फ्रैक्चर हो चलते हैं। Third, abdominal groans. So calcium की वजह से गट हेल्थ भी ख़राब होती है, लीकी गट हो जाता है, इनडाइजेशन, उल्टी जैसा लगना, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। एंड फाइनली लेथार्जी या थकान तो होती है लेकिन एडवांस स्टेजेस में डिप्रेशन, एंग्जाइटी या साइकोसिस और कोमा तक हो सकता है। इसलिए ये इतनी ज़्यादा मात्रा कैल्शियम की अच्छी नहीं है बिल्कुल भी बॉडी के लिए। क्या सोल्यूशन है इसका? ट्रेडिशनल सोल्यूशन था सर्जरी। वीडियो के अंत तक जुड़े रहिए क्योंकि नॉन सर्जिकल इलाज के बारे में बात करूंगा, सर्जरी सिर्फ इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। सो ट्रेडिशनल इलाज में ओपन सर्जरी करके ये ग्लैंड को निकाल दिया जाता था। ऑफकोर्स इसके कुछ प्रॉब्लम्स थे। पहला कि एक स्कार आ जाता था जो नेक में किसी को भी पसंद नहीं आएगा, गर्दन के लेवल पे स्कार। सेकंड, अगर वॉइस नर्व को डैमेज हो।
नर्व को डैमेज हो गया, जो कई बार इन ग्लैंड्स को बिल्कुल चिपक के रहती है सर्जरी के दौरान, तो उसके वजह से वॉइस चेंज हो सकती है, प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
Problem number three, general anaesthesia, prolonged ICU stay, बहुत दिन अपने जॉब से छुट्टी लेना, ये सारी जेन्युइन प्रॉब्लम्स हैं। एंड ऑफ कोर्स हम ये चीज़ें आज के ज़माने में नहीं चाहते हैं। इसका सबसे आधुनिक और नॉवल ऑल्टरनेटिव है थर्मल एब्लेशन। हम थायराइड नॉड्यूल्स के बहुत वीडियोस बना चुके हैं थर्मल एब्लेशन पे, बड़ी प्लेलिस्ट है चालीस वीडियोस की। पर अब बात करते हैं कि कैसे सेम टेक्नोलॉजी से पैराथायराइड एडिनोमास को भी डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। कैसे करते हैं थर्मल एब्लेशन? छोटी सी सुई से सुन किया, एक छोटी सी तार ले गए और ये गांठ को पूरी तरह जला दिया। अब क्या गारंटी है कि गांठ जलाते समय वॉइस नर्व या आजू बाजू के स्ट्रक्चर्स नहीं जलेंगे? सिंपल एक टेक्निक है, आसपास कोल्ड सलाइन का छिड़काव कर दो एक नीडल से, इसे कहते हैं हाइड्रोडिसेक्शन। जो ये ठंडा सलाइन है ये बिल्कुल भी हीट को कहीं और नहीं पहुंचने देगा और हीट बहुत ही कैलकुलेटेड टाइट्रेटेड मैनर में सिर्फ उस गांठ को जलाएगी। एक बार गांठ जल जाए, पैराथॉर्मोन्स कम हो जाता है, कैल्शियम लेवल कम हो जाता है, कुछ ही हफ्तों में जो उसके साइड इफ़ेक्ट्स हुए शरीर में वो रिवर्स होना शुरू हो जाते हैं।
सो दोस्तों, अगर आपको भी ये ऑप्शन एक्सप्लोर करना है तो अपने नज़दीकी इंटरवेंशन Radiologist से मिलिए और पता कीजिए। आप हमें भी कांटेक्ट कर सकते हैं ऊपर दिए गए नंबर पे। अगर कोई भी कन्फ्यूजन है या सजेशन चाहिए, हम डिटेल में आपसे बात करेंगे। बट ओवरऑल अगर ये प्रॉब्लम है, बोन इश्यूज़ है, स्टोन्स बार बार बन रहे हैं, समझ नहीं आ रहा, तो एक एंडोक्राइन स्पेशलिस्ट से मिलके अपने पैराथॉर्मोन चेक कराइए। चांसेस है कि आपका calcium levels बहुत हाई है और वो ये सारी प्रॉब्लम या दिक्कतें या लक्षण कॉज कर रहे हैं। सो आई होप ये वीडियो ने बहुत बेनिफिट किया। जिन्हें थायराइड नॉड्यूल्स या थायराइड की ग्रंथि में गांठ है, नेक में जो कॉस्मेटिक स्वेलिंग कर रही है, बहुत सारे वीडियोस बनाए, जाके देखिए एंड स्क्रीन पे। सुरक्षित रहिए, सशक्त रहिए।